आज हमारे किचन के अंदर बन रही है करी पत्ते की Dry Chutney. इस चटनी की खास बात यह है कि दो महीने तक बिना Fridge के ये बाहर रह सकती है, ख़राब बिल्कुल नहीं होगी और ट्रैवलिंग के लिए तो बेस्ट है। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेनू, स्वागत करती हूँ अपने किचन Bakkers n More के अंदर। तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगी ये चटपटी करी पत्ते की चटनी। तो इस चटनी के लिए हमें ज़रूरत होगी करी पत्ते की। तो हमने यहाँ पे वन थर्ड कप करी पत्ता लिया, उसको अच्छे तरीके से धोया। धोने के बाद इसको हमने इसको पंखे के नीचे रख के सुखा लिया ताकि इसके अंदर कोई मॉइस्चर ना रहे। अब एक पैन लेंगे और उसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। जब तेल हमारा हल्का सा गर्म हो जाएगा तब मैं डालूंगी इसके अंदर करी पत्ते। करी पत्ते को हम दो तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। उसके बाद मैं डालूंगी इसके अंदर चार सूखी लाल मिर्चें। ये छोटे साइज़ की, अगर आप तीखा खाते हो तो थोड़ी बड़ी साइज़ की लेना और क्वांटिटी आप पाँच से छः भी कर सकते हो। अब करी पत्ते को मुझे इतना भूनना है कि उसके अंदर से जो पानी का मॉइस्चर होता है वो उड़ जाए, बिल्कुल ड्राई हो जाना चाहिए, चटचट की आवाज़ बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। तो लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं, करी पत्ता और मिर्ची को हमने भून लिया है। तो मिर्ची की खुशबू आ रही है और करी पत्ते की खुशबू भी आ रही है और करी पत्तों के अंदर से वो चटचट की जो आवाज़ आती है वो आनी बंद हो गई है। अब इसको हम एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, करी पत्ता भूनने के बाद पैन के अंदर ऑयल बचा है तो इसी पैन के अंदर मैं डाल दूँगी वन फोर्थ कप मूंगफली के दाने। लगभग दो से तीन मिनट तक हम मूंगफली के दानों को भूनेंगे। उसके बाद डाल देंगे इसके अंदर वन फोर्थ कप सफ़ेद वाले तिल। अब हमें मूंगफली और तिल को साथ साथ भूनना है, लेकिन ध्यान रहे हम इसके अंदर से कोई भी चीज़ जलनी नहीं चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, तिल के चटकने की आवाज़ आनी शुरू हो गई है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसी पैन के अंदर मैं डाल दूंगी one fourth cup desiccated coconut या सूखा वाला नारियल। इसको भी हम साथ ही भून लेंगे। हमें तीनों चीज़ों को साथ भूनना है। हमने मूंगफली को डाला है, हमने तिल को डाला है और गैस बंद करने के बाद हमने इसके अंदर नारियल को भी डाल दिया है। तो लगभग एक से दो मिनट तक हम कोकोनट को भी भून लेंगे और उसके बाद हम इन सारी चीज़ों को प्लेट में निकाल लेंगे जिस प्लेट के अंदर हमने करी पत्ते को निकाला था। अब इन सारी चीज़ों को हम ठंडा होने के लिए रखेंगे। तो सारी चीज़ों को हम प्लेट में फैला देंगे ताकि जल्दी से ठंडी हो जाए। इसको हमें ठंडा ही पीसना है, इसको हमें गर्म बिल्कुल नहीं पीसना है। ये हमारा चटनी का मसाला ठंडा हो गया। इसको अब हम एक मिक्सर जार के अंदर डालेंगे और इसको हमें दरदरा पीसना है। अब हम डालेंगे कुछ मसाले। तो मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून सेंधा नमक, हाफ टी स्पून मैं डाल रही हूँ चाट मसाला और हाफ टी स्पून मैं डाल रही हूँ इसके अंदर भुना हुआ जीरा। अब इस चटनी को हमें दरदरा पीसना है ताकि जो सारे मसाले हमने इसके अंदर डाले हैं वो अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए इस चटनी के अंदर। तो फ्रेंड्स, जैसे ही मैंने मिक्सर जार का ढक्कन खोला, खुशबू इतनी प्यारी आ रही है। तो फ्रेंड्स, चटनी हमारी पिस चुकी है। इसका हमें टेक्सचर ऐसा ही रखना दरदरा, तभी ये खाने में टेस्टी लगती है। और फ्रेंड्स, यदि आपको Dry Chutney खाने में पसंद ना आ रही हो तो आप इसके अंदर थोड़ा सा दही मिला के इसको थोड़ा सा लिक्विड भी कर सकते हैं। चटनी पीसने के बाद इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे ताकि इसके अंदर जो मॉइस्चर आया है ना मूंगफली की वजह से और तिल की वजह से, वो थोड़ा सा सूख जाए।
जब ये चटनी थोड़ी सी ड्राई हो जाएगी तब इसे हम एयरटाइट बॉक्स के अंदर रखेंगे या फिर किसी कांच के जार के अंदर भर के रखेंगे। इस चटनी को आप दाल चावल के साथ एंजॉय करें, साथ ही साथ इस चटनी को आप इडली या डोसा के साथ भी खा सकते हैं। और इस चटनी को हम बाहर ही छोड़ देंगे रूम टेम्परेचर के ऊपर, दो महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। ध्यान रहे बस इसके अंदर गीला चम्मच बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। तो रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ में, तब तक हैप्पी कुकिंग।